नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ बूंदी के रायते की रेसिपी। वैसे तो बूंदी के रायता सभी बनाते हैं, लेकिन आज मैं इस बूंदी के रायते को Smoky flavour में बनाकर तैयार करूँगी, जिसे हमारे यहाँ धुमार वाला रायता बोलते हैं। कहते हैं गैस पे हम धुमार वाला रायता कैसे बनाकर तैयार करें, लेकिन मैं इसे बड़े ही इजीली बनाकर दिखाऊँगी। ये रायता खाने को स्वादिष्ट बनाने के साथ साथ ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत पाचक होता है। तो आइए देखते हैं इस धुमार वाले रायते को हम गैस पर कैसे बना करके तैयार करते हैं। इसके लिए डेढ़ कटोरी दही को मैंने छलनी से छान करके स्मूथ बना लिया है। ये वज़न में लगभग 300 ग्राम है। अब जितना भी आपको रायते को पतला या गाढ़ा रखना है उसके हिसाब से पानी डाल दीजिए और अच्छी तरह से मिला करके इसे इकसार कर लीजिए। अब आप अपने टेस्ट के अनुसार चौथाई चौथाई चम्मच काला नमक, सफ़ेद नमक और ये एक चम्मच मैंने सूखा पुदीना को क्रश करके डाल दिया है। पुदीना को सुखाकर कैसे तैयार करते हैं ताकि फ्लेवर बना रहे, ये आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। साथ में एक चम्मच पिसी हुई काली मिर्च और एक चम्मच भुना हुआ हींग जीरा, इसे मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है, डाल दिया है और इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी। देखिए सभी मसाले अच्छे से मिल गए हैं। अब चौथाई कटोरी मैं इसमें बूंदी डाल दूँगी। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी कम या ज़्यादा बूंदी डालना चाहते हैं। आइए अब इसका धुमार तैयार करते हैं। गरम तवे पर ये मैं दो ड्रॉप सरसों के तेल डाल दूँगी। अब इसमें मैं चौथाई चम्मच हींग डाल दूँगी और इसे हल्का सा मिला दूँगी। देखिए इसमें से हल्का सा धुआँ आना स्टार्ट हो गया है। इसी समय अब मैं इसे लोटे से अच्छी तरह से कवर कर दूँगी। गैस की फ्लेम मीडियम रखूँगी। देखिए अब लोटे के अंदर काफ़ी धुआँ बन गया है, ये हींग का फ्लेवर है। अब मैं लोटे को सीधा करूँगी और फटाफट इसे ढक दूँगी ताकि इसका फ्लेवर बाहर ना निकले। और फटाफट जो रायता तैयार किया है उसे इसमें डाल करके दोबारा ढक के कवर कर दूँगी। और जो ये तवे पर हमारी भुनी हुई हींग है इसे भी मैं चम्मच से निकाल करके तैयार रायते में डाल दूँगी। देखिए मैंने इस हींग को भी इस रायते में डाल दिया है और अच्छी तरह से मिला लूँगी। लीजिए हमारा धुमार वाला या यूँ कहें Smoky flavour में बूंदी का रायता बनकर के तैयार है। तैयार रायते को डोंगे में निकाल लीजिए और कुछ बूंदी के दाने और भुने हुए क्रश किए हुए हींग जीरे से गार्निश कीजिए। लीजिए स्वादिष्ट Smoky flavour में बूंदी का रायता बनकर के तैयार है। गर्मा गर्म पूड़ी बनाइए, कचौड़ी बनाइए और उसके साथ इस रायते को सर्व कीजिए। बेड़मी पूड़ी और आलू की सब्ज़ी के साथ ये रायता खाने में बेहद स्वादिष्ट लगता है। तो दोस्तों, इन गर्मियों में आप इसी तरीके से Smoky flavour में रायता बनाकर तैयार कीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।